टीवी सच साहस सरोकार होटल के मालिक और मैनेजर को मिली 14 दिन की नियाई खिरासत बिल्डर पर भी दर्ज हुई F.I.R. उतर प्रदेश की राजधानी लखनौ इस्तित हजरत गंज होटल लेवाना में लगी आग के बार लखनौ विकास प्राधीकरण ने 22 लोगों के खिलाफ कारवाई की है इसके लावा LDA ने होटल लेवाना स्वीट्स को सील करने के निर्देश दिये है मिली जानकारी के अनुसार बिल्डर के खिलाब भी धोखा धड़ी के प्रात्मी की दर्ज की गई है तो वहीं लखनौ विकास प्राधीकरण के उपाध्यक्ष डॉक्टर इंद्र मडी त्रिपाठी ने प्रकरण की जाच के लिए सच्चिव की अधुच्छता में कमिटी गठिप की है कमिटी की रिपोर्ट की आधार पर शेत्र में 2 जुलाई 2017 में तैनात रहे अधिकारियों वा कर्मचारियों की बिल्डर के साथ मिली भगत के चलते अवैद निर्माड की विरुद करवाई ना करने का जिम्मेदार पाया गया है दरसल एक जानकारी की मुताविक होटल की मालिक ने लिवाना होटल को बिना नक्षा पास ये ही बनवाया है ऐसे में इस होटल की मालिक अपने होटल का नक्षा उपलब नहीं करा पाए जिसके चलते प्रशासन लेवाना होटल को सील करके ध्वसी करण की कारवाई करेगा तो उधर इस अगनी कांट मामले में लखनव मंडल आयूक्त डॉक्टर राकेश जैकव ने लखनव विकास प्राधी करण LDA को पत्र लिक कर कहा है कि लेवाना होटल के मालिकों को लखनव जोनल अधिकारी ने 26 मई 2022 को नोटीस भी दिया था और उनका जवाब नहीं मिला तो 28 अगस्त को उत्तर प्रदेश नगर योजन एवं विकास अधिनियम के तहट भी नोटीस जारी किया गया था अब इस्तंबन में तटकाल होटल सीलिंग की कारवाई करते वे कानूनी प्रक्रिया पूरी करने के बाद वसी करण की कारवाई करने के आदेश दिये गए हैं गौर तलब है कि कल देर शाम होटल माली जर्नल मैनेजर पर लापरवाही और गैर इरादतन हत्या का मुकदमा हजरत गंज थाने में दर्ज किया गया था लिवाना होटल में अगनी कांड की आरोपित राहूल रोहित अगरवाल तथा महाप्रवंधक सागर सिर्वास्तव को कुलिस ने आखिरकार लंबी पूछ काज के बाद गिरफतार कर लिया गौर तलब है कि कल देर शाम होटल मालिक जर्नल मैनेजर पल लापरवाही और गैर इरादतन हत्या का मुकदमा हजरत गंज थाने में दर्ज किया गया था लेवाना होटल में अगनी कांड की आरोपित राखुल रोहित अगरवाल तथा महाप्रबंधक सागर सिर्वास्तव को पुलिस ने आखिरकार लंबी पूछ ताज के बाद गिरफतार कर पुलिस ने कोर्ट में पेश किया गया जहां तीनों आरोपियों को 14 दिन के लिए नियाए खिरासत में भेज दिया गया और अब देखने वाली बात ये होगी कि इस मामले में आगे क्या कुछ सामने निकल कर आता है